Hello friend, this is Gyan Singh, welcome to the let's support. तो आज हम लोग SSC GD के नए Notification के बारे में बात करने चल रहे हैं और एप्लीकेशन फॉर्म जो आया हुआ है उसके बारे में हम लोग शुरू से अंत तक देखेंगे, एग्जाम पैटर्न के बारे में देखेंगे, Syllabus के बारे में देखेंगे, कितना Syllabus क्या क्या होने वाला है, एग्जाम पैटर्न क्या है, इस बार क्या कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं आप, उसको हम लोग शुरू से अंत तक देखेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाला है, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, वो सारी चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए फिलहाल देखते हैं, बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं। तो ये हमारा किस चीज़ का है, constable GD central arm force C A P F S S S F rifleman GD in Assam rifle examination 2023 2024 का ये हमारा Notification है। तो फिलहाल हम लोग इसके बारे में पूरा जानकारी लेने चल रहे हैं। एप्लीकेशन कब से शुरू हो रहा है, यानी एप्लीकेशन डेट आप कब से शुरू हो जाती है, तो 24 नवंबर से आपका एप्लीकेशन शुरू हो रहा है और 31 दिसंबर तक आप एप्लीकेशन अप्लाई कर सकते हैं। यानी 24 नवंबर को आपका शुरू हो जाएगा, यानी कि आज से आपका एप्लीकेशन शुरू हो गया है और 31 दिसंबर 31 दिसंबर तक आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, last date of application and time for receipt online application, ये हमारे Notification में दिया दिया हुआ है। 31 दिसंबर आप 11 बजे रात तक, यानी 11 बजे रात तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और इसके रिसिप्ट को, ऑनलाइन एप्लीकेशन के रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, date of window for application form correction and online payment and correction charges, यानी कि आप अगर कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट कर दिए, यानी फॉर्म में कुछ गड़बड़ी कर दिए हैं, तो उसका करेक्शन विंडो कब ओपन होने वाला है आपका 4 जनवरी, यानी कि 4 जनवरी से आपका करेक्शन विंडो ओपन हो जाएगा। कब तक हो रहेगा ओपन? 6 जन तक आपका, यानी 6 जनवरी तक आपका करेक्शन विंडो ओपन रहेगा। कब? रात 11 बजे तक। ठीक, रात 11 बजे तक आप अपने करेक्शन विंडो को ओपन रहेगा, तो आप इस फॉर्म को करेक्ट कर सकते हैं। यानी अगर कोई भी दिक्कत आई रहेगी, यानी कि फॉर्म भरने में कोई भी गलती हो गई होगी, तो आप इस फॉर्म को आप अपना सही कर सकते हैं। तो फिलहाल आपका एग्ज़ाम किस पे बोर्ड बेस्ड होने वाला है? सीबीटी, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्ज़ाम होने वाला है। सीबीटी मोड में आपका एग्ज़ाम होने वाला है, यानी schedule for computer based examination कब आपका होने वाला है? फरवरी से मार्च के बीच में हो जाएगा। कब? 2024 में, 2024 फरवरी और मार्च के बीच में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। जब भी आएगा Notification मैं आपको अपडेट कर दूंगा। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं कि और क्या क्या पोस्ट हैं हमारे, पोस्ट के बारे में जान लेते हैं। पोस्ट हमारा क्या क्या होने वाला है, आपका बीएसएफ हो गया, पहले हमारा जनरल ड्यूटी वाला रहेगा यानी कि जीडी वाला, फिर आपका बोर्ड बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी B S B S F वाला हो गया। फिर central central industrial security force यानी सी I S F, ये भी एक बहुत बड़ा पोस्ट है अपने आप में, यानी कि बहुत सारी इस पर वैकेंसीज आई हुई हैं। ठीक, ये आपका सी I S F हो गया, फिर आपका CRPF हो गया, फिर आपका I T B I T B P हो गया यानी इंडो तिब्बतियन बॉर्डर फोर्स पुलिस का हो गया, फिर आपका एस एस बी हो गया, फिर आपका SSF हो गया, राइफल राइफल मैन का हो गया जनरल ड्यूटी के लिए, असम राइफल हो गया। Recruitment process will consist of computer based examination यानी कि आपका सीबीई के बेस पे आपका एग्जाम होगा और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, यानी कि आप जब एग्जाम पास कर लेंगे तो आपका क्या होने वाला है, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होने वाला है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा आपका, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के बाद आप क्या हो गए, रिक्रूट हो जाएंगे। दस से salient feature of the recruitment are under, यानी कि आप क्या हो जाएंगे, तब रिक्रूट हो जाएंगे। तो ये हमारी कुछ पोस्ट हैं जिस पे आप क्या किए जाएंगे, पोस्ट किए जाएंगे। यानी कि पहले आपको सीबीटी मोड का एग्ज़ाम देना होगा। सबसे पहले क्या होना, आपका सीबीटी मोड का एग्ज़ाम होगा, यानी कि आप कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देने वाले हैं। उसके बाद क्या होगा, आपका पीएसटी होगा यानी फिजिकल टेस्ट होगा। ठीक, फिर फिजिकल टेस्ट के बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा टेस्ट होगा यानी कि पीईटी टेस्ट होगा। फिर आपका क्या होने वाला है, मेडिकल टेस्ट हो गया। मेडिकल होने के बाद मेडिकल होने के बाद आपका वेरिफिकेशन, क्या किस चीज़ का वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ठीक, डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के बाद आप क्या होंगे, रिक्रूट हो जाएंगे। तो चलिए आगे देखते हैं और आगे जानकारियों को लेते हैं। <clears throat> ज़्यादा ऊपर चला गया, एक second. The examination will be advertise by the SSC based vacancy intimated by MHA, ठीक, और the application will be accepted through online mode only, यानी कि जो आपका एप्लीकेशन होगा वो सिर्फ ऑनलाइन मोड से ही भरा जाएगा। आजकल जो भी फॉर्म आते हैं सारे ऑनलाइन मोड से ही भरे जा रहे हैं, तो आप किसी भी फॉर्म को भरेंगे ऑनलाइन मोड से ही भरेंगे। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन सीबीई के बेस पे होगा, will be conducted by the commission in English Hindi and तेरह रीजनल लैंग्वेज में। अब इस बार क्या होगा, आपके तेरह रीजनल लैंग्वेज में आपका ये एग्जामिनेशन कंडक्ट होने वाला है। असमीज, बंगाली, इस तरीके से बहुत सारी लैंग्वेज, यानी तेरह भाषाओं में आपका क्या होने वाला है, इस फॉर्म का आ, मतलब आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो आप देख लीजिएगा कौन कौन सी है, गुजराती हो गई, कन्नड़ हो गया, कोंकणी हो गया, मलयालम हो गया, मैनपुरी हो गया, मणिपुरी हो गया, मराठी हो गया, ओडी हो गया, पंजाबी हो गया, तमिल हो गया, तेलुगु हो गया, उर्दू हो गया, ये सब आपके तेरह रीजनल लैंग्वेज में आपका होने वाला है। ठीक, तो <clears throat> फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी physical efficiency test, detail medical examination, review medical examination will be scheduled and conducted by the C A P F, यानी कि पहले आप एग्ज़ाम दे लीजिए, सॉरी, आप पहले एग्ज़ाम दे लीजिए कौन सा सीबीटी मोड का, उसके बाद ये सारी चीज़ें आगे होने वाली हैं। Collection of required eligibility certificate document, आप इसको कलेक्ट करके रख लीजिए फॉर वेरिफिकेशन, आप वेरिफिकेशन में ज़रूरत पड़ेगी। वैकेंसी आप कांस्टेबल और SSF के जो भी हैं all India base whereas vacancies of CAPF, ये सारा आगे हम लोग देखने वाले हैं। ये जो आप हम ज़रूरत की चीज़ें थी वो हम बता दे रहे हैं। और अब सबसे बड़ी बात आती है कि आप ज्वाइन तो हो जा रहे हैं, लेकिन आपका क्या होगा, कितना पैसे मिलने वाला है, पे लेवल कितना होगा आपका, पे लेवल इक्कीस हज़ार सात सौ से उनसठ उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक होने वाला है। इसमें आपका कितना होने वाला है पे लेवल, पे लेवल आपका कितने होने वाला है इक्कीस हज़ार सात सौ ले आपका पे लेवल थ्री रहेगा, इक्कीस हज़ार से इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक का आपका मिलने वाला है। ठीक, तो अब वैकेंसीज की बात कर लेते हैं। टोटल हमारे पास वैकेंसीज हैं कितनी, टोटल वैकेंसीज हमारी कितनी है छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस, यानी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज हैं। भाई साहब अगर अप्लाई कर रहे हैं तो अच्छी खासी वैकेंसीज हैं आपके पास, छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस वैकेंसीज हैं, यानी अच्छा खासा मौका है। और मेल की बात की जाए, इसमें मेल फीमेल दोनों मिला के हैं। मेल की बात की जाए तो आपके पास कितने होने वाले हैं, टोटल वैकेंसी तेईस हज़ार तीन सौ सैंतालीस है। ठीक, और एससी वालों के लिए देख लीजिए, आप खुद देख सकते हैं, एससी वालों के लिए सारा टोटल वैकेंसी से तीन हज़ार तीन सौ चौंतीस है, एसटी वालों के लिए दो हज़ार तीन सौ चौवन है, ओबीसी के लिए चार हज़ार सात सौ छिहत्तर है, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन हज़ार दो सौ सत्तावन है और अनरिजर्व के लिए नौ हज़ार छः सौ छब्बीस वैकेंसीज होने वाली हैं। और फीमेल क्या है, उसी रेशियो में फीमेल का भी है, तो आप इसको देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहें ले सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं, अब वैकेंसीज़ के बारे में हमने बता ही दिया, छब्बीस हज़ार चार सौ छियालीस वैकेंसीज हैं, यानी काफ़ी बड़ी वैकेंसीज हैं और काफ़ी ठीक ठाक वैकेंसीज आई हुई हैं। अगर भर दे रहे हैं फॉर्म को और अच्छे से एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आशा करते हैं कि हो ही जाएगा। ठीक, और जो भी चीज़ें थी मैंने बता दिया। और अब ये सारी चीज़ें आपका सिटीजनशिप यहाँ का होना चाहिए। और अब एज लिमिट की बात कर लेते हैं। एज लिमिट क्या होगा, अठारह से तेईस ईयर एज ऑन one one two thousand twenty four तक होना जाना चाहिए। तेईस candidate should not have been born earlier than two one zero, यानी कि आप उसके पहले नहीं बॉर्न हुए रहने चाहिए। ठीक, और एक तारीख से एक एक दो हज़ार छः के बाद नहीं होने चाहिए। तो ये सारे क्या है, हमारा एज लिमिट क्राइटेरिया है। इस पर आप गौर करिएगा थोड़ा सा और देख लीजिएगा।
ये देखिए 18 से 23 वर्ष के लोग ही इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फिर आते हैं कैटेगरी की बात कर सकते हैं, एज रिलैक्सेशन की बात यहाँ पे आ जाती है। आपको एज रिलैक्सेशन क्या मिलने वाला है, एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है 5 ईयर एस सी एस टी वालों के लिए, ओबीसी के लिए 5 ईयर और एक्स सर्विसमैन के लिए three, three year after dedication of military service rendered from the actual age as soon the date of revoking. ठीक, फिर आ गया आपका 5 साल इसका हो जाएगा। Children dependent on victim killed in 1984 वाले में 8 ईयर इनको मिल जाएगा। Children and recipient of victims killed in 1984 ये वाला आप देख लीजिएगा। फिर children and dependent, dependent of victims 10 year इनको मिलने वाला। ये सारा एज रिलैक्सेशन का क्राइटेरिया है, आप इसको देख लीजिएगा। फिलहाल जो मेन मेन पॉइंट था मैंने बता दिया है आपको। और ये आपको डेटा डेथ सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, डेट ऑफ बर्थ, ये सब सारा चीज़ें आपको फिल करनी होंगी। और जो भी चीज़ें मैंने बतानी थी वो हमने बता दिया है। और जब फॉर्म फिल करने लगेंगे आपको खुद ही पता चल जाएगा। और आगे हम आपको बताएंगे फॉर्म को कैसे फिल करेंगे, आसान तरीके से आप खुद कैसे फिल कर सकते हैं उसको भी बताने वाले हैं। एजुकेशनल की सॉरी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए? The candidate must have pass matriculation यानी 10th class examination from recognised board university, यानी किसी भी यूनिवर्सिटी से आप टेंथ का टेंथ का बोर्ड कंप्लीट किए हुए रहेंगे, ठीक, तब आप जाके एलिजिबल रहेंगे। आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जब चाहिए, ठीक। ये आगे बात। और एनसीसी का भी आपको कोटा लगता है, अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट रहेगा तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। ठीक, ये सारी चीज़ें हो गई। और how to apply, how to apply इसका तो हम अभी बता दे रहे हैं आपको कैसे हम अप्लाई करेंगे। <clears throat> तो चलिए अब अब बात आते हैं हम लोग इसके Syllabus के ऊपर बात करते हैं, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होने वाला है इसके ऊपर हम लोग चर्चा कर लेते हैं थोड़ी सी। तो एग्ज़ाम हमारा क्या होगा, कंप्यूटर बेस्ड होगा। हमने बताया कि जैसे कि आपका सीबीटी मोड होने वाला है। The computer based examination will contain objective type question paper, eighty questions carrying 2 mark each with of the following position, यानी कि आपका जो होने वाला है इसमें आपके 80 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि हर एक क्वेश्चन 2 मार्क आपका ऑब्टेन करने वाला है। तो इसमें कौन कौन सा पार्ट होने वाला है, जनरल इंटेलिजेंस होने वाला है आपका पहला, आपका पार्ट ए में जनरल इंटेलिजेंस, पार्ट बी में general knowledge, intelligence and reasoning होगा, और पार्ट बी में क्या होगा, general knowledge and general awareness का होने वाला है। पार्ट सी में एलिमेंट्री मैथमेटिक्स होने वाली है, पार्ट डी में आपका इंग्लिश और हिंदी होने वाला है। तो फिलहाल जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग की बात की जाए तो यहाँ पे 20 क्वेश्चन मिल रहे वाले हैं और 40 मार्क, यानी कि आपका बीस गुणे चालीस, यानी कि हर एक क्वेश्चन पे दो मार्क आपको अलॉट किए जाने वाले हैं। फिर आपको जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस की बात की जाए तो यहाँ पे बीस क्वेश्चन रहेंगे और चालीस मार्क अलॉट किया जाएगा। एलिमेंट्री मैथमेटिक्स की बात की जाए तो बीस क्वेश्चन रहेंगे, आपको चालीस मार्क मिलने वाला है। फिर इंग्लिश हिंदी मिला के बात की जाए तो यहाँ पे बीस क्वेश्चन रहेंगे, चालीस मार्क को आपको दिया जाएगा। ये सारी चीज़ें रही। आपको आशा करते हैं आपका ये एग्जाम पैटर्न के बारे में आपको समझ में आ गया। अगर समझ में आया वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरीके से नोटिफिकेशन जो आते रहते हैं मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। ठीक, all questions will be objective type questions, यानी आपका जो सभी क्वेश्चन जो होंगे objective multiple choice question type होंगे। Computer based examination will be conducted in Hindi, English Hindi होगा, इस हिंदी और इंग्लिश मोड में होगा। और अब निगेटिव मार्किंग की बात की जाए, सबसे बड़ी बात ये भी आती है निगेटिव मार्किंग कितनी है, जीरो दशमलव पचास, यानी आपका अगर दो नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें आपको जीरो पॉइंट फाइव जीरो आपका मार्क्स अगर एक क्वेश्चन गलत कर दे रहे हैं इतना आपको कट जाने वाला है। ठीक, ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, आप माइनस मार्किंग ना करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक, ये कुछ Syllabus के बारे में था, हमने जो बता दिया आपको। और जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में आपका क्या होने वाला है, क्या आने वाला है आपका एनालिटिकल एप्टीट्यूड हो गया, एबिलिटी टू ऑब्जर्वेशन, ये सब सारी चीज़ें आपकी आने वाली हैं। नॉन वर्बल सीरीज और कोडिंग डिकोडिंग, ये सारी चीज़ें आने वाली है। ये Syllabus का मैं पीडीएफ आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाइए, आसानी से डाउनलोड कीजिए और आप खुद से पढ़ सकते हैं। ठीक, जो चीज़ें थी मैंने अपडेट करना था जल्दी से जल्दी मैंने कर दिया। जनरल अवेयरनेस में आपका जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन आ गया, जैसे कल्चरल, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और जनरल पॉलिटी का हो गया। एलिमेंट्री मैथमेटिक्स में आपका आ जाता है whole number, decimal fraction and relationship between numbers, fundamental arithmetic, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। इंग्लिश हिंदी में क्या हो गया, conduct candidates ability to understand basic English Hindi and basic comprehension would be tested. ठीक, ये बेसिक चीज़ें इसमें पूछी जाएंगी। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो आपका फिजिकल होगा उसमें क्या होने वाला है, ये सारी चीज़ें हैं आपको दी हुई हैं। ठीक, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में आपका क्या होने वाला है, फिजिकल एफिशिएंसी में मेल के लिए 5 किलोमीटर इन 24 मिनट, यानी 5 किलोमीटर आपको 24 मिनट में दौड़ना होगा। फीमेल के लिए 1.6 के एम इन एट साढ़े आठ मिनट, यानी एट एट आठ सही एक बटे दो, यानी एट एंड हाफ और मिनट में आपको दौड़ना होगा। Candidate more other than those belong to Ladakh region. ठीक, ये आपको रेस लगानी होंगी, ये सारी चीज़ें हो गई।
फिर आते हैं आगे देखते हैं, और फिजिकल फिटनेस की बात की जाए आपकी, यहाँ पे यहाँ पे आपका मेल को 170 जो रहेगा सेंटीमीटर वही आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। फीमेल 154 57 हो गई, ये ये लोग क्या करेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। और रिलैक्सेशन की बात की जाए, relaxation for all candidate belong to schedule tribe, उनको लिए उनके क्या उनके लिए क्या होगा, जो शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते रहेंगे वो 162.5 पे हो जाएंगे और फीमेल जो होंगे 1.150 सेंटीमीटर पे मान ली जाएंगी। ये रहा आपका जो एज सॉरी रिलैक्सेशन दिया हुआ है, वो सारी चीज़ें हैं। और आगे बस तो ये सारी चीज़ें हमने बता दिया है, और जो भी आपको डाउट हो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये है, यहाँ एक मिनट आने दीजिए, तो बस ये रहा कुछ अपडेट जो थी हमने दे दिया आपको। सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे ये आती है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म भराना शुरू हो गया है, जल्दी से जल्दी भर लीजिए क्योंकि साइट रहता है ना स्लो हो जाता है, लेट में आप भरेंगे साइट थोड़ा स्लो हो जाती है तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। फिलहाल आपका फॉर्म कब तक भर सकते हैं आप, 30 दिसंबर तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। करेक्शन डेट आपका कब ओपन होने वाला है, करेक्शन विंडो 4 जनवरी को आपका करेक्शन विंडो ओपन हो जाएगा। तो ये रहा कुछ मोटा मोटा चीज़ें मैंने बता दिया आपको। तो अभी फॉर्म को हम लोग सिंपली भरे कैसे वो बात कर लेते हैं। सीधा सीधा आप क्या करेंगे, अपने सरकारी रिजल्ट वेबसाइट खोल लेंगे, सरकारी रिजल्ट पर जाएंगे, पहले वेबसाइट पे जाएंगे और यहाँ पे आएंगे, ये वेबसाइट आपकी खुल जाएगी। इधर लिखा है रिजल्ट, इधर लिखा है एडमिट कार्ड, इधर लिखा है लेटेस्ट जॉब। तो आप लेटेस्ट जॉब सेक्शन में देखेंगे SSC GD constable online form, इस पर सिंपली क्लिक कर देंगे तो ये देखिए आपका डिटेल पूरा खुल गया है। यहाँ पे पोस्ट का नाम लिखा है SSC constable GD BSF CISF ITBP ITBP CRPF और NCB, ये सब सारी चीज़ें आपको दिया है, पोस्ट का नाम दिया है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स दिया हुआ है, एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में दिया हुआ है। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात की जाए तो हमने अभी नहीं बताया आपको। जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये लगने वाले हैं, एससी एसटी के लिए जीरो रुपये, और कोई भी एससी एसटी जनरल ओबीसी की महिला होंगी, महिला कैंडिडेट यानी फीमेल जो होगी उसके लिए एक भी पैसे नहीं लगने वाले हैं। आप payment debit card, credit card, net banking through आप इसको जमा कर सकते हैं। ठीक, तो <clears throat> ये जो भी हमने बताया आपको आशा करते हैं आपको समझ में आ गया। पोस्ट वाइज बात बात कर सकते हैं, हमने बताया कि आपको कितनी पोस्ट हैं सारी, मैंने पोस्ट के बारे में हमने बता ही दिया आपको कितनी पोस्ट हैं। और टोटल वैकेंसीज हमारे पास कितनी है, छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्ट हैं हमारे पास। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात की जाए तो आपको टेंथ पास होना है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, कहीं से भी ऑल ओवर इंडिया में। ठीक, तो ये सारी चीज़ें हमने बता दिया आपको। अब बात करते हैं कि फॉर्म को आसानी से भरेंगे कैसे।
फॉर्म को भरेंगे कैसे, आप सिंपली ऐसे नीचे कर आ जाएंगे, यहाँ पे लिखा है Apply Online, इस पर आप प्यार से क्लिक कर दीजिएगा, ये खुल जाएगा। और यहाँ पे जब खुल जाए तो यहाँ पे लिखा है न्यू यूजर या रजिस्ट्रेशन, रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर दीजिएगा। तो इस तरीके से विंडो आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो फिलहाल मैंने इजी जो तरीका था मैंने आपको बता दिया और सारा जानकारी मैंने आपको दे दिया। तो अगर जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, या तो हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Instagram हैंडल है at the rate Gyan dot support और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है भाई, वहाँ से भी जाके फॉलो करिए और नए नए अपडेट को अपडेट को जानते रहिए। तब तक के लिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और बाय बाय, टेक केयर। और फॉर्म एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट और फॉर्म जल्द से जल्द भर लीजिए। Bye bye.